जुन्जुनों में डाक विभाग द्वारा सुकन्य सम्रिदी योजना के तैट विशेश अभ्यान चलाय जा रहा है। जुन्जुनों में इस योजना का प्रचार प्रसार केम्प लगाकर किया जा रहा है। इस समें डाक विभाग में एक विशेश सा वियान सुकन्य समर्जी खाता खूलने का चलावा है। जिसके तहट जनम से लेकर दस साल की उमर तक की वालिका का खाता खूलता है। मिनीमम डाइशो रुपे से खाता खूलता है। और अधेक कम इसमें डेर लाक रुपे एक साल के जमा हो गए है। इस खाते में ब्याज जो है अन्य सिमिकों की उज़ाए सबसे अच्छा ब्याज मिलता है। और यह माननीय परदानमंत्री जी मोदी जी की का यह शुरूप यह वर्स 2013 में यह अभ्यान शुरूप यह खाता इसकी में चालूप की थी। उसके बाद अच्छे खाते खुले हैं करीब करीब हर बच्ची को इस कवर करने की यह योजना है। और इस समय हमारे जिन्जनुल जिले में सुकन्या समरदी सब्ता के मिसेस कुछा के रूप में बच्चियों का खाता खुले जा रहे हैं। और इस समय इस अभ्यान के तायत पूरे जिली में करीबन 5,000 खाते तो खुल चुके हैं और अभी 2,000 खाते और खुलने का भी हमारा टार्गेट है तो हमारे निसी इस अभ्यान में एकी सगस्ता के पूरे हो जाएंगे और हो सकता है कि अभी जो हमें रेष्वंस में रहा है इस से जाता है भी खाते पूल सकते हैं क्योंकि भिसेश्의 में पिशर्णा की यके उर्ष सहान के लिए बैटी को समरत बनाओ बैटी के सुक शोधा के लिए उसकी अर्थिकिस्तिक कि दीकिलिए दॉत के लिए बच्ची की साथी के लिए ऐसी चोटी बच्चा आगे जागे अच्छी एक इंकम पैसाजुड़ जाता है बच्ची एक बार माता-पिता को हिमत करके खाता कुलाना यॉता-दायस बच्ची के पास इसके बार चुद के पास पैसे उता होते हैं। इस निखर है अगर जम मेसा कि ャंटावजिक पास न के अधूज कम जमा हो जाती है बच्ची कहा जनम पर सब्सक्राइब परिडिस्टी ऱंफ वज़ी तब बच्चे को पष्छी को पेसी नहीं है और वो बच्चे आगर आम काम भी नहीं लेकर इस खाते में जमा करा दें, बच्चे के आगे काम आएगा, इसमें पैसा निकालने का है कि बच्चे जब 18 साल की हो जाएगी, उसके बाद इसके हायर स्टेडी कोलेज के लिए जितना खात पहले में उसका आदा परशन निकाल सक जाते हैं और उसकी साधी के लिए इसका पोरा पेखाने का सकते हैं, जो फायदा होगा है उसके बच्ची कोलेज में जाती है, उसके बड़ी अच्छी खाशी की पैसे जो तुझार गार्ण करने ही पाता है, तो इस खाते में सुस्षायोग मिलेगा, तो साधी के समय उसको जाते हैं, तो इसमें थोड़ी बच्ची के साधी तक आपको इसी खाते के पैसे से बच्ची के साधी हो जाएगी, यह है इसमें